हेलो एप्रिवन नोटबुक आईस के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों स्टैटिक जीके की सीरीज में आज हम भारती संसर से रिलेटेड महत्पून कुश्चन्स को देखने वाले हैं लेकिन वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूटूब चैनल नोटबुक आईस पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को भी हिट करें जिससे की आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे तो आए देर ना करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं हमारा पहला कुश्चन है लोगसभा का सदस चुने जाने के लिए एक व्यक्त की व्यक्त को किस आई उसे कम नहीं होना चाहिए तो लोगसभा के लिए मिनिममम 25 वर्स का होना चाहिए 18 वर्स की बात करें तो यह ओट देने की आई होती है मिनिमम को अगर आप 18 वर्स के हो चाहते हैं तो आपका ओटर आडी बन जाता हो वर आप ओड़ दे सकते हैं किसी भी चुना में एक कीस वर्स जो होतकी होता है यह होता वीदान परीशद के लिए बिदान परिशद कि petits और इस्थानों का आधारित है 1951 की जनगलना पर, 1961 की जनगलना पर, 1981 की जनगलना पर तो जो बर्तमान में लोकसभा सीटे हैं प्रतेक राजी के लिए उसका आवंटन जो हुआ है 1971 की जनगलना के आधार पर हुआ है यहाँ पर आपसंसी करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा अगला कुष्चेन है भारतिय संसद में निवन में से कौन सामिल है लोकसभा और राजसभा लोकसभा राजसभा प्रदान मंतरी लोकसभा के अध्यच एवं लोकसभा राष्टपती एवं दोनों सदन तो भारतिय संसद में राश्टपती आता है और साथ ही साथ लोकसभा और राजसभा आती है मतलब राश्टपती और दोनों सदन option D यहाँ पर correct answer हो जाएगा हमारा अगला कुश्चन है एक वर्स में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवस्यक है एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार तो एक वर्स में कम से कम दो बार संसद की बैठक होना अनिवाद है option B यहाँ पर correct answer हो जाएगा हमारा अगला कुश्चन है संसद के दो सत्रों के बीच में अधिक अधिक अंतराल होना चाहिए यह मतलब मैक्सिम कितना अंतराल हो सकता है चार महीने का, छे महीने का, एक वर्स का या फिर जो समय राश्पत निधारित करें तो संसद के दो सत्रों के बीच मैक्सिम जो होता वो छे महीने का अंतराल हो सकता है option B यहाँ पर correct answer हो जाएगा हमारा अगला कुष्चन है बिना अनुमत के कितने दिन तक संसद से अनुपस्थित रहने पर किसी संसद को अयोग घोसित किया जा सकता है 30 दिन, 60 दिन, 90 दिन या 120 दिन तो यहाँ पर option B correct answer हो जाएगा 60 दिन 60 दिन अगर कोई भी संसद संसद में अनुपस्थित रहता है तो उसको अयोग घोसित कर दिया जाएगा option B correct answer हो जाएगा अगला कुष्चन है संविधान के किस अनुशेद की अंतरकत नियायालियों द्वारा संसद की कारवाहियों की जाज करना प्रतिवंधित किया गया है अनुशेद 127, अनुशेद 122, अनुशेद 126 या अनुशेद 109 तो यहाँ पर correct answer हो जाएगा अनुशेद 122 option B अनुशेद 127 की बात करें तो यह तदर्थ नियायादीसों की नियुक्ति से related है तदर्थ नियायादीसों की नियुक्ति नियायादीसों की नियुक्ति अब आर्टिकल 122 आपको समझ में आ गया कि नियायलियों द्वारा संसत की कारवाईयों की जाच करना प्रतिबंधित किया गया और उच्छेद 122 के थुरू 126 की बात करो तो यहाँ पर कारवाहक मुखने अधिस की बात करता है 126 कारवाहक मुखने अधिस मुखने अधिस और आर्टिकल 149 जो है तो यह सुप्रियम कोट को कुछ रिट जारी करने की सक्तियां देता है सुप्रियम कोट को कुछ रिट जारी करने की सक्तियां देता है सक्तियां देता है और यह देता है जो हमारा आर्टिकल 32 है आर्टिकल 32 के खंड पर मतलब उसके किसी भाग के आधार पर सुप्रिम कोर्ट को रिट जारी करने की सक्ति देता तो यहाँ पर आप्सन भी करेक्ट आंसर हो जाएगा अगला कुछ ने लोग सभा का कोरम कुल सदस् एक बटा तीन, एक बटा पांच, एक बटा दस या एक बटा ग्यारा तो कोरम कुल सदस्का एक बटा दस होता है आप्सन C यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा अगला कुछ ने भारत में किस राज जिसे लोग सभा वा राज सभा का प्रतनीधित सर्वाधिक ह उत्तर परदेश, मध्परदेश, महाराष्ट, तमिलनाड तो अगर हम यहाँ पे बात करें कि किस राज से लोग सभा वा राज सभा का प्रतनीधित सर्वाधिक है तो वो है उत्तर परदेश से यहाँ पे आप्सन A करेक्ट आंसर हो जाएगा अब हम देख लेते हैं राज स सभा और लोग सभा सीटे कितनी हैं कौन से जगा से तो अगर हम उत्तर परदेश में राज सभा सीटों की बात करें तो 31 है उत्तर परदेश में और लोग सभा सीटे जो है वो 80 हैं और यह मध्परदेश में राज सभा सीटे 11 हैं लोग सभा सीटे 29 हैं महाराष्ट में राज राजसभा सीटे जो है वो 19 है और लोगसभा सीटे 49 है और तमिल नाडु की बात करें तो यहां पर राजसभा सीटे जो है वो 18 है और लोगसभा सीट जो है वो 49 है तो यहां पर option एक correct answer हो जाएगा उत्तर प्रदेश हमारा अगला question है भारत में लोगसभा का अध्याच मनोनीत किया जाता है चैनित किया जाता है निर्वाचित किया जाता है नियुक्त किया जाता है तो भारत में जो लोगसभा का अध्यच्छ होता है वो चैनित किया जाता है जितने भी सांसद होते हैं जब MP का चुना होता है तो जितने भी सांसद चुने जाते हैं उसमें जो सबसे औरिष्टम सांसद होता है उसको लोगसभा का अध्यच बनाया राता है तो उन्हीं में से चैनित किया जाता है सांसदों में से चैनित किया जाता है यहां पर आप्शन भी करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा अगला कुस्चन है संसद का लोगप्रिय सदन है लोगसभा और आगला कुछ्छन है संसत का स्थाई सदन है लोकसभा राजसभा उप्युक्त दोनों इन मेंसे कोई नहीं तो राजसभा जो ए वह अस्थाई सदन है और लोकसभा जो हर 5 साल पर बिगडित हो जाती है इसका फिर से चुना होता है लेकिन राजसभा कंटीन्यू चलती रहत हमारा अगला कुछ्छन है निमलीखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है राष्टपती उपराष्टपती लोकसभा या राजसभा तो संसद का भाग कौन नहीं है उपराष्टपती संसद का भाग नहीं है राष्टपती लोकसभा और राजसभा मिलके संसद बनती है अनुछेद 74, 89, 89, 80, 85 तो यहाँ पर correct answer हो जाएगा अनुछेद 89 अनुछेद 89 में कहा गया कि संगे के लिए एक संसद हो भी अब एक यहाँ ट्रिक से आप याद रख सकते हैं सरला यह होता है 89, 80 और 81 89 में सा, सा से होता है संसद, रा में असी है रा से होता है राजसभा और 81 पर ला अता है इसलिए हो जाएगा लोगसभा आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं तो यहाँ पर 89 जो हो गया यह संसद से related है और 80 जो है यह राजसभा से related है अगर हम 74 की बात करें तो यह मंत्री परसद की बात करता है कि राश्पत की सहायता के लिए एक मंत्री परिसद होगा और अनुशेद 85 की बात करें तो इसमें होता है राश्पत की हो सक्या है जिससे की वो सदन में किसी भी समय सदन में बैठक बूला सकता है या फिर सदन को भंग या निलंबित कर सकता है तो यहां पर option भी correct answer हो जाएगा और अनुशेद 89 अगला क्युकित निलंखित का क्तनों में कौन असत्त है लोक्सभा के संसत का पर थम सदन कहा जाता है राज सभा को संसत का दितिय सदन कहा जाता है राज सभा एक आस थाई सदन है लोग सभा संसत का लोगप्रिय सदन है तो कौन असत है यह पूछा गया यहाँ पर तो यहाँ पर आप्शन सी है राज सभा एक आस थाई सदन है जबकि यह गलत है तो यहाँ पर आप्शन सी सही अ राज सवा राज्यों का प्रत्निध्युत्त करता है या उप्युक्त सभी तो यहां पे कौन सा सही पूछा यहां पे सारे सही आप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा अगला कुछ ने भारतिय संसत के दोनों सद्नों की संयुक्त बैठक किस संबंद में होती है संभिध बित्विधयक साधारन विद्विधयक भारत की उप्रावराशपति का चुनाओं तो यहां पे जो दोनों सद्नों की साथारण विधयक के लिए ऑप्संसी करेक्ट आंसर हो जाएगा और अगर हम साधारन विधेयक की बात करें तो ये क्या होता है धन विधेयक धन और बित विधेयक को छोड़कर जितने भी विधेयक होते हैं वो साधारन विधेयक के अंतरकत आते हैं अगला कुश्यन ए साधारन विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसत के दोनों सदनों की बैठक को राष्ट पती बूलाता है प्रदान मंत्री स्पीकर डिप्टी स्पीकर या फिर राष्ट पती तो संयुक्त बैठक को राष्ट पती बुलाता है और राष्ट पती ही संबोधित करता है अप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाए यहाँ पे हमारा अगला कुश्चन है कौन सी प्रथा संसधिय प्रणाली को भारत की देने सुन निकाल कटवती प्रस्ता और अस्थगन प्रस्ता या फिर मंत्रालें की मांगों का गिलेटिन जारी करना तो यह जो सुन निकाल है यह भारत की देने संसधिय प्रणाली में सुन निकाल भारत की देने और यह बारा बज़े से सुरू होता है बारा बज़े से दोस्तों इस वीडियो में इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे यूटूब चैनल लोटबुक आईएस को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग